आज मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ देखिए यहां पे कैसे युध अस्तर पे काम चल रहा है सायद आपने किसी भी सहर में एक साथ इतना रोलर चलते हुए नहीं देखा होगा देखिए पीछे वहां पे यहां पे यहां पे यहां पे लग रहा है कि रोबोट से यहां पे काम हो रहा है देखिए ध्यान से देखिए यह सारे सारा चीज देखिए अगर इसे भी विकास नहीं कहेंगे तो फिर किसे विकास कहेंगे और जो लोग बार बार ये कहते हैं कि मंदिर के वज़ा से विकास नहीं होता है तो ज़रा ये पता दीजे कि इन सडकों को चोणा आप लोगों ने पहले क्यों नहीं किया था और अब ये जो विकास हो रहा है वो किस वज़ा से हो रहा है और क्यों हो रहा है यह अभी जो सडक है वो पहले इतना पतला हुआ करता था लगबग 16 फिट चोणा हुआ करता था अभी यह फोर लेंद पूरा बन चुका है और जहां तक नजर जाएगा वहां तक आप ध्यान से देखिए ट्रके लंबी-लंबी ट्रके जो है खड़ी है और सब जो है सडके बन जो हा रही है और दीन और रात यहां पर काम चल रहा है तिन और रात हमेशा काम करते हैं आप लोग अरे भागियमन बाड को का मीज़ता नंबर का अचा अच्छ यह पिकास हो रहा है दिखाते हैं हम डवलप्मेंट यह सब नहीं कहते हैं इसको तो फिर क्या कहते हैं और देखिए कितना स्पीड में काम चल रहा है और देखिए उधर रोलर देखिए सब अच्छे भंग से रोड बना रहा है अच्छा अच्छे डंग से बन रहें कि ने कि ने हो इसके अ अब हम पुरा सब सबस्व स्वक्सता पर भी धिहां दी आ जा रहा है जा रहा है अब लोग खोशा है की नहीं है किस वजह से वगा है वो रहा है और अप लोग को बिकास दीख नहीं रहा है दिख रहा है जिसे खड़ा है कित्म राइन से खड़ा है ne अगर आपको अयोधिया का विकास नहीं दिख रहा है तो अयोधिया में आई और देखने का प्रियास कीजिए मैं अभी राम मंदिर से लगबग 6 किलोमीटर दूर हूँ उसके बावजूद जो है यहाँ पे जो है डेवलप्मेंट दिखाई दे रहा है मुझे सायद कुछ नेताओं को डेवलप्मेंट नहीं दिखाई दे रहा है उनसे मैं बिनती करना चाहता हूँ कि एक बार अयोधिया आइए आख खोल के देखिए कि यहाँ पे जो डेवलप्मेंट हुआ है वो किस वजा से हुआ है मैं दावे के साथ कहता हूँ कि अगर राम मंदिर नहीं बनता तो सायद यहाँ पे इस परकार का डेवलप्मेंट नहीं होता जय सिरी राम